उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज lakhimpur kheri मामले में एक अहम बयान दिया है। सीएम ने कहा है कि lakhimpur kheri हादसा दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन जिस तरह से वहां जाने के लिए विपक्षी पार्टियों के नेताओं की होड़ लगी है, उससे साफ जाहिर होता है कि ये सभी पार्टियां अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए यहां दिखावा करने आई है। कोरोना काल में ये नेता अगर एक बार भी जनता की सेवा के लिए आते तो इनका स्वागत था। उन्होंने कहा कि विपक्षी दल के नेताओं को लगा कि lakhimpur kheri एक बहाना है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाएगा। ये कोई सद्भावना के दूत नहीं। सरकार की पहली प्राथमिकता होती है कि शांति और सौहार्द बनाकर रखें, सरकार ने वही किया। सीएम ने कहा कि lakhimpur kheri पर राजनीतिकरण करने वाले को तालिबान का आईना दिखाना चाहिए। देश के अंदर lakhimpur kheri मुद्दे का राजनीतिकरण कौन कर रहे हैं? ये लोग वही हैं जो काबुल में तालिबान का समर्थन कर रहे हैं। आपको बता दें कि lakhimpur kheri मामले को लेकर Supremecourt ने सख्त रुख अख्तियार किया हुआ है और उत्तर प्रदेश सरकार को फटकार भी लगाई है, जिसके बाद सीएम योगी आदित्यनाथ का ये बयान काफी अहम है। सीएम ने आगे कहा कि अगर कोई इस गलतफहमी में है कि उत्तर प्रदेश के अंदर वो घेराबंदी करके आम जनजीवन को ठप कर देंगे या निर्दोष लोगों पर हमला करेंगे तो वो लोग भी तैयार हो जाएं, हम तो पहले से ही तैयार हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि चाहे कुछ भी आ जाए, सत्ता में दोबारा लौटकर हम ही आएंगे और हम लोग इस मिथक को तोड़ने के लिए राजनीतिक में आए हैं। हमारी उत्तर प्रदेश में दोबारा सरकार आएगी। तो ये थी इस वक्त की ब्रेकिंग अपडेट। ऐसे ही खबरों में बने रहने के लिए Mobile News 24 को अभी सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के साथ लगे नोटिफिकेशन बेल को दबा दें। वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि देश और दुनिया की तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।